राल्फ वाल्दो एमर्सन, क्वोट्स इन हिंदी, फेमस राइटर, प्रोडूसर वे अमेरिका में नई जागरित लेकर आये थे इनका जन्म 25 मई 1803 को बोस्टन, मासाशूसर्ट्स में और देहांत 27 अपरेल 1882 में कौनकोर्ड, मासाशूसर्ट्स में हुआ था आये जानते हैं उनके कुछ अनमोल विचार जिक्र उसी की होती है जिसकी फिक्र होती है कल मैं उसके गली से गुजर रहा था, क्या बताओं मेरे उपर क्या गुजर रहा थी आई दुनिया का दस्तूर है ये, जिसे तूट कर चाहोगे, वही तोड कर जाएगा आई दिन दूसरों के कामों में बीट जाती है और रात आपकी यादों में बीट जाती है आई बहुत दिनों से नजर में थी, पता नहीं किसकी नजर लगी, आज कल नजर नहीं आती आई अधूरे आशिक के बाद ही लोग पुरे शायर बनते हैं आई कभी कभी कुछ लोग ऐसा काम करते हैं कि उनके फेस पर देने का मन करता है, बहुत हार्ड बहुत हार्ड आई जुर्म का पता नहीं, बस सजा दिये जा रही है जिन्दगी आई वक्त बहुत कुछ छीन लेती है, खैर में तो किसी का आशिक था आई आज कल लोग दूरियों का फाइदा उठा कर मजबूरियां बता जाते हैं आई रोज पूछते थे मुझसे मेरा हाल, आज कल किसी और से पूछ रही हैं आई जवाब तो उन्हें चाहिए जो सवाल करते हैं मैंने तो इजाजक मांगी हैं आई मेरा बस चले तो मैं आपको काजल लगा के देखूं कहीं आपको मेरी नजर ना लग जाया आई आशिकों के इंशुरंस होते तो इतने लोग इश्क में नहीं मरते आई कुछ घंटों की मुलाकात सालों बया कर गई आई कभी कभी लोग कुछ ऐसा कह जाते हैं हमें आपकी याद दिला जाते हैं आई एक बेनामसी मुहबबत मैंने किसी गुमनाम के नाम कर दी आई इश्क अगर दाइरे में रहा तो शादी में क्या बुराई है आई मेरी सिगरेट के तलब से भी अहम हो तुम कैसे कहूं सबसे अलग हो तुम आई दाग दिल पर लगी है और हम है की लिबास धोए जा रहे हैं आई रूठने का सबब रोज हो गया शायद इन्हें पसंद कोई और हो गया है आई हम आपके ख्यालों में इतना खो गए है की अब गूगल भी खोज नहीं पाएगा आई दूरिया इतनी बड़ी हो जाएगी ये नस्दीक आने के बाद एहसास हुआ आई झालों में एाई